आज हम जानेंगे top ten best hacking tools के बारे में, जो मोस्टली हैकर्स यूज करते हैं और इन्हें मैं भी यूज करता हूं। तो वह टॉप टेन hacking tools कौन कौन से है, यह जानने के लिए वीडियो को आपको लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आकाश है, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल आकाश में। तो top ten best hacking tools में मेरे लिस्ट में सबसे पहला टूल आता है NMAP। अब आप सोच रहे होंगे कि NMAP क्या होता है। NMAP एक नेटवर्क स्कैनिंग तथा फ्री ओपन सोर्स टूल है जो हैकर्स यूज करते हैं। NMAP का उपयोग host discovery, port scanning, version detection, OS detection आदि में किया जाता है। NMAP का उपयोग बुरे हैकर्स भी करते हैं और अच्छे हैकर्स भी करते हैं। बुरे हैकर्स मतलब ब्लैक हैट हैकर्स और अच्छे हैकर्स मतलब व्हाइट हैट हैकर्स। मेरे लिस्ट में सेकंड नंबर का टूल आता है METASPLOIT। METASPLOIT एक फ्री ओपन सोर्स टूल है जो 2003 में पर्ल लैंग्वेज में लिखा गया था, फिर इसे 2007 में रूबी लैंग्वेज में शुरुआती से लिखा गया। METASPLOIT रैबिट सेवन कंपनी का सॉफ्टवेयर है। METASPLOIT फ्रेमवर्क एक कंप्यूटर सिक्योरिटी प्रोजेक्ट है जो कंप्यूटर सर्वर या मोबाइल में बग होने पर उसको इजीली एक्सेस करने में हमारी सहायता करता है। इसे टर्मक्स में कैसे इंस्टॉल करते हैं मैंने आपको पहले वीडियो में बता चुका हूँ, आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। METASPLOIT को कैसे इंस्टॉल करते हैं आप देख सकते हैं। मेरे लिस्ट में थर्ड नंबर का टूल आता है एसक्यूएल मैप। अब आप सोच रहे होंगे कि एसक्यूएल मैप क्या होता है। एसक्यूएल मैप एक फ्री ओपन सोर्स टूल है जो एसक्यूएल इंजेक्शन में कमजोरी का पता लगाने में और उसको एक्सप्लॉइटेशन करने में हमारी मदद करता है। अब एसक्यूएल इंजेक्शन क्या होता है, तो बेसिकली एसक्यूएल इंजेक्शन एक टेक्निक है जो हैकर्स मोस्टली यूज करते हैं किसी भी वेबसाइट को हैक करने में। अगर आपको इसके बारे में ज्यादा जानना है तो कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट लिख देना, मैं इसको प्रैक्टिकल साथ बताऊंगा बेसिक से। ओके, मेरे लिस्ट में चौथे नंबर का टूल आता है एयर क्रैक एनजी। जब भी वाईफाई हैकिंग के बारे में बात की जाती है तो एयर क्रैक एनजी सबसे आगे होता है। मैं इस टूल का यूज वाईफाई हैकिंग के लिए करता हूँ। एयर क्रैक एनजी एक फ्री ओपन सोर्स टूल है जिसके डेवलपर थॉमस ने इसे सी लैंग्वेज में लिखा है। एयर क्रैक एनजी में वर्जन 1.6 25 जनवरी 2020 को रिलीज किया गया है। मेरे लिस्ट में पांचवें नंबर का टूल आता है बर्प स्वीट। बर्प स्वीट एक वेब एप्लीकेशन पर टेस्टिंग करने के लिए एक बहुत ही उपयोगी प्लेटफॉर्म है। बर्प स्वीट से हम वेबसाइट में कमजोरियों को पता करके किसी भी वेबसाइट को हैक कर सकते हैं। बर्प स्वीट को जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा गया है। बर्प स्वीट से हम एक्सेसेस, एसक्यूएल इंजेक्शन इत्यादि जैसे कमियों को ढूंढ सकते हैं। मेरे लिस्ट में छठवें नंबर का टूल आता है John the Ripper. John the Ripper भी एक फ्री ओपन सोर्स टूल है जिसे मैं पासवर्ड क्रैक करने के लिए यूज में लाता हूँ और बहुत सारे हैकर्स भी इसे यूज करते हैं और पासवर्ड क्रैक करने के लिए हाइड्रा का भी यूज करते हैं, पर मोस्टली जॉन द रिपर का ही यूज होता है, इसलिए मैंने इसे अपने लिस्ट में रखा हूँ। जॉन द रिपर को सी लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज में लिखा गया है और बहुत सारे लोगों को कंफ्यूज रहता है यह सॉफ्टवेयर इलीगल है, पर ऐसा नहीं है, यह सॉफ्टवेयर लीगल है। इसे यूज जैसे करना है आपको वैसे कर सकते हैं। आप इलीगल तरीके से करेंगे तो इलीगल कहलाएगा और लीगल तरीके से करोगे तो लीगल कहलाएगा। मेरे लिस्ट में सातवें नंबर का टूल आता है angry IP scanner. Angry IP scanner एक फ्री ओपन सोर्स टूल है जो आईपी एड्रेस और पोर्ट स्कैन करने के लिए यूज में लाया जाता है। इसे आप विंडोज, मैक, लिनक्स में चला सकते हैं। इसे जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखा गया है। मेरे लिस्ट में आठवें नंबर का टूल आता है इटरक्रैफ्ट। इटरक्रैफ्ट एक free and open source tool है और इसे मोस्टली हैकर्स यूज करते हैं और इसे मैं भी यूज करता हूँ। इसे सी लैंग्वेज में लिखा गया है। Ettercap tool man in the middle attack करने के काम आता है। अब आप सोच रहे होंगे कि man in the middle attack क्या होता है। Man in the middle attack तो एक वीडियो में पूरा बताना संभव नहीं है। यह जितने भी टूल आपको बताए गए हैं यह सारे वीडियोस आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब
तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
कर देना। मेरे लिस्ट में नब्बे नंबर का टूल आता है वायरशार्क। वायरशार्क भी एक फ्री ओपन सोर्स टूल है जिनके डेवलपर्स वायरशार्क की टीम है। यह सॉफ्टवेयर नेटवर्क की इंफॉर्मेशन निकालने के लिए यूज में लाया जाता है। इसे C and C plus plus language में लिखा गया है। वायरशार्क नेटवर्क इंटरफेस से लाइव पैकेट डेटा को कैप्चर करता है। वायरशार्क एक बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है स्निफिंग अटैक के लिए। वायरशार्क से आप मैक एड्रेस, आईपी एड्रेस को ढूंढ सकते हैं। वायरशार्क हैकर्स के लिए बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है। आप जब इसे यूज करेंगे जब आपको समझ में आएगा कि यह कितना इम्पोर्टेंट सॉफ्टवेयर है हैकर्स के लिए। मेरे लिस्ट में दसवें नंबर का टूल आता है social engineering tool kit. Social engineering tool kit भी एक फ्री ओपन सोर्स टूल है। आखिर सोशल इंजीनियरिंग होती क्या है, इसे कैसे यूज करती है, मैं आने वाले वीडियो में बताऊंगा। यहाँ सिर्फ सोशल इंजीनियरिंग वर्क कैसे करती है यह जानेंगे। तो सबसे पहला स्टेप आता है इंफॉर्मेशन को निकालना। सबसे पहले हैकर्स इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करता है। Second step hacker attack plan करना। हैकर्स के पास सारी इंफॉर्मेशन आने के बाद वह प्लान करता है कि कब हैक करना है, कौन कौन से टूल्स यूज करना है। थर्ड स्टेप में वह आपके सिस्टम की कमजोरियों को पता करेगा। चौथे स्टेप में हैकर्स के पास सारी इंफॉर्मेशन आने के बाद वह आपके सिस्टम को हैक करेगा। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में बताना। वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।